नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Tayari Karlo चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं तुलसीदास पर आधारित प्रश्नों की, जो कि UGC NET के previous question paper में पूछे जा चुके हैं और ये सीरीज़ है 9। इससे पहले हमने 1 से 8 तक की सीरीज़ देख ली थी, जिसमें अनुक्रम, काव्य और जो मिलान वाले क्वेश्चन होते हैं उन पर हमने चर्चा की थी। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर अपने हिसाब से पसंदीदा प्लेलिस्ट देख लें। गोस्वामी तुलसीदास पर पूछे गए वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पहला प्रश्न है, रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम है। तो सही अनुक्रम कौन सा है? नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं। ऑप्शन है ए कीर्तिलता रामचरितमानस रसराज प्रिय प्रवास, ऑप्शन बी कीर्तिलता रामचरितमानस प्रिय प्रवास रसराज, ऑप्शन सी रामचरितमानस प्रिय प्रवास रसराज कीर्तिलता, या फिर ऑप्शन डी प्रिय प्रवास रामचरितमानस कीर्तिलता रसराज। सही उत्तर है ऑप्शन ए कीर्तिलता रामचरितमानस रसराज और प्रिय प्रवास। फिर आगे प्रश्न है, गोस्वामी तुलसीदास की रचनाओं का सही क्रम कौन सा है? ऑप्शन दिया हुआ है ए Gitavali, Dohavali, Vinay Patrika, Ramcharitmanas, option B Ramcharitmanas, Dohavali, Gitavali, Vinay Patrika, option C Dohavali, Gitavali, Ramcharitmanas, Vinay Patrika, या फिर ऑप्शन डी विनय पत्रिका, दोहावली, गीतावली, रामचरितमानस। सही उत्तर है ऑप्शन बी रामचरितमानस, दोहावली, गीतावली, विनय पत्रिका। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की पहली रचना कौन सी है? ऑप्शन है ए Vairagya Sandipani, B Ramagya Prashnavali, C Parvati Mangal, या फिर ऑप्शन डी जानकी मंगल। सही उत्तर है ऑप्शन बी रामाज्ञा प्रश्नावली। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों और कवियों को सुमेलित कीजिए। काव्य पंक्तियां और कवि। ऑप्शन है ए अतिसुधौ स्नेह को मार्ग है, बी सामने दिया हुआ है तुलसीदास, बी है अबलौ नसानी अबना नसय हो, सामने दिया हुआ है सूरदास, सी सटपटाती सी ससी मुखी मुख पर घूंघट ढाकी, सामने है बिहारी। या और ऑप्शन डी उद्धव मनना भय दस बीस, सामने है घनानंद और मीराबाई। नीचे कूट दिया हुआ है एबीसीडी के तौर पे मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन ए पाँच तीन चार दो, बी दिया हुआ है चार एक तीन दो, सी दिया हुआ है दो चार एक तीन और डी दिया हुआ है तीन चार एक दो। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी चार एक तीन दो यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है, काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ काव्य पंक्तियां हैं और दूसरी तरफ उनके रचनाकार। ए दिया हुआ है बसो मोरे नैनन में नंदलाल, सामने है नानक देव। बी है प्रभु जी मोरे अवगुण चित्त ना धरो, सामने है कबीर। सी दिया हुआ है अबलव नसानी अब ना नसय हो, सामने दिया हुआ है सूरदास। और डी दिया हुआ है अव्वल अल्लाह नूर उपाया कुदरत के सब वंदे, सामने दिया हुआ है तुलसीदास। और पांचवा है मीराबाई। एबीसीडी के तौर पे यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है पाँच तीन चार दो, दूसरा ऑप्शन है एक तीन दो चार, तीसरा ऑप्शन है दो चार एक तीन या फिर ऑप्शन चौथा तीन चार एक दो। सही उत्तर है ऑप्शन पहला पाँच तीन चार दो। प्रश्न है, इन कवियों का काल क्रमानुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। काल क्रमानुसार आरोही क्रम में बढ़ते हुए। ए तुलसीदास, ईश्वरदास, नाभादास, केशवदास। बी ईश्वरदास, तुलसीदास, केशवदास, नाभादास। सी केशवदास, तुलसीदास, ईश्वरदास, नाभादास या फिर ऑप्शन डी नाभादास, केशवदास, तुलसीदास, ईश्वरदास। सही उत्तर है option B Ishwardas, तुलसीदास, Keshavdas, Nabhadas. B है ईश्वरदास 1480 से 1550 ईस्वी, तुलसीदास 1532 से 1623 ईस्वी, केशवदास 1555 से 1617 ईस्वी, नाभादास 1570 से 1650 ईस्वी।
अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा उद्धरण रचना और रचनाकार के संबंध से संगत है? ऑप्शन है ए संत हृदय नवनीत समाना, सामने है रसलीन। बी काहेरी नलिनी तू कुम्हिलानी, सामने है बिहारी। सी अमी हलाहल रस भरे, सामने है तुलसीदास। और डी मेरी भवबाधा हरो, सामने दिया हुआ है कबीर। और पांचवा है सूरदास। कूट दिया हुआ है एबीसीडी के तौर पे मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन है पहला तीन चार एक दो, दूसरा एक तीन दो चार, ऑप्शन तीसरा दो चार एक तीन या फिर ऑप्शन चौथा तीन चार एक दो। तो सही उत्तर है ऑप्शन पहला तीन चार एक दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। ए दिया हुआ है ये उपमान मैले हो गए हैं, सामने है अज्ञेय। बी है हम राज्य लिए मरते हैं, सामने है बिहारी। सी बतरस लालच लाल की, सामने दिया हुआ है मैथिली शरण गुप्त। डी जब जीवन को है कपि आस ना कोय, सामने है तुलसीदास और पंत। एबीसीडी के तौर पे यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं चार तीन दो एक, दूसरा ऑप्शन एक तीन दो चार, तीसरा ऑप्शन दो चार एक तीन और इसी प्रकार चौथा तीन चार एक दो। सही उत्तर है ऑप्शन बी एक तीन दो चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। ए दिया हुआ है जात पात पूछे नहीं कोई, तुलसीदास की। बी गिरा अनयन नयन बिनु बानी, सामने दिया हुआ है परमानंद दास। सी प्रेम प्रेम ते प्रेम ते पारहिम पाई पाइए, सामने है जय सी। और डी दिया हुआ है मानुष प्रेम भयो बैकुंठी, सामने दिया हुआ है रामानंद। और पांचवा है सूरदास। कूट दिया हुआ है एबीसीडी के तौर पे मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन है पहला पाँच दो तीन चार, ऑप्शन दूसरा तीन चार एक पाँच, ऑप्शन तीसरा चार एक पाँच तीन या फिर चौथा एक दो एक तीन दो पाँच। सही उत्तर है ऑप्शन सी चार एक पाँच तीन।
प्रश्न है, रामचरितमानस के कांडों का सही अनुक्रम क्या है? रामचरितमानस के कांड दिए हुए हैं। ऑप्शन है ए अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, अयोध्या कांड, बाल कांड। बी बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड। ऑप्शन सी किष्किंधा कांड, अयोध्या कांड, बाल कांड, अरण्य कांड, या फिर ऑप्शन डी अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, बाल कांड, अयोध्या कांड। सही उत्तर है ऑप्शन बी बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड। रामचरितमानस के कांड क्रमानुसार ये हैं: बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड और उत्तरकांड। बालक अयोध्या ने अरण्य में किष्किंधा को सुंदर लंका की उत्तर कथा सुनाई थी। प्रश्न है, पंक्तियों के साथ कवियों का सुमेलित सुमेलन कीजिए। पंक्तियां और कवियों को सुमेलित करना है। ए शेष महेश गणेश दिनेश, सामने है सूरदास। बी मन लेत पै देत छटाक नहीं, सामने है तुलसीदास। सी जैसे उड़ी जहाज को पंछी, सामने है घनानंद। और डी दिया हुआ है गिरा अनयन नयन बिनु बानी, सामने है रसखान। और पांचवा है केशव दास। कोड दिया हुआ है एबीसीडी के तौर पे मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन है पहला एक दो चार तीन, ऑप्शन दूसरा चार तीन एक दो, ऑप्शन तीसरा चार पाँच दो एक, या फिर ऑप्शन चौथा तीन चार एक पाँच। सही उत्तर है ऑप्शन बी चार तीन एक दो। प्रश्न है, काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ काव्य, दूसरी तरफ पंक्तियां। ए है जेही पंखी के नियर होइए करे बिरह की बात, सोई पंखी जाई जरिए तरिवर होई निपात, सामने है तुलसीदास। बी है हमको सपनेहू में सोच जा दिन ते बिछुरे, नंद नंदन ता दिन ते यह पोच, सामने है नंददास। सी है जब जीवन को है कपि आस ना कोय, कनगुरिया की मुदरी कंगना होए, सामने है सुंदरदास। और डी है जिभिया ऐसी बावरी कही गई सरगताल, आपुहिम कहीं भीतर रही जूती खात कपाल, जैसी है। और पांचवा दिया हुआ है रहीम। कोट है एबीसीडी के तौर पे। ऑप्शन है पहला चार तीन एक पाँच, ऑप्शन दूसरा पाँच चार दो एक, ऑप्शन तीसरा तीन पाँच चार दो, या फिर ऑप्शन चौथा दो एक तीन चार। सही उत्तर है ऑप्शन पहला चार तीन एक पाँच, ऑप्शन पहला।
प्रश्न है, रामचरितमानस के कांडों का सही अनुक्रम है। ऑप्शन ए बालकांड, अयोध्या कांड, उत्तरकांड, अरण्य कांड। ऑप्शन बी बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, उत्तरकांड। सी उत्तरकांड, अयोध्या कांड, बालकांड, अरण्य कांड। या फिर ऑप्शन डी अरण्य कांड, उत्तरकांड, बालकांड, अयोध्या कांड। सही उत्तर है ऑप्शन बी बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड और उत्तरकांड। अगला प्रश्न है, काव्य पंक्तियों को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। काव्य पंक्तियां और उनके कवि। ए है हौ सब कबहिन केर पछिलगा, सामने है कबीरदास। कबित विवेक एक नहीं मोरे, सामने दिया हुआ है जय सी। सी है प्रभु जी हौ पतितन को टीकौ, सामने दिया हुआ है मलूक दास। और डी है अब तो अजपा जपू मन मेरे, सामने दिया हुआ है सूर, अभी और पंक्ति है, सूर नर असुर टहलुआ जाके मुनु गर्दम्भ है जाके चेरे। तुलसीदास और सूरदास एबीसीडी के तौर पे कूट दिया हुआ है। पहला है 2 4 5 3, दूसरा है 4 2 1 5, ऑप्शन तीसरा 5 3 2 4, या फिर ऑप्शन चौथा 1 4 5 3। सही उत्तर है ऑप्शन पहला 2 4 5 3। अगला प्रश्न है, कवियों को उनकी पंक्तियों के साथ सुमेलित कीजिए। कवि और उनकी पंक्तियां। ऑप्शन है ए केशव कही न जाइए का कहिए, सामने दिया हुआ है सूर। बी है अविगति कछु कहत न आवै, सामने दिया हुआ है कबीर। सी राम भगति अनियारे तीर, सामने है जय सी। और डी दिया हुआ है जोरी लाई रकत कै लेई, सामने है तुलसी और मीराबाई। कोड दिया हुआ है, मिलान करके जवाब देना है। ऑप्शन है पहला 4 1 2 3, ऑप्शन दूसरा 4 2 1 5, तीसरा दिया हुआ है 5 3 2 4, या फिर ऑप्शन चौथा है 1 4 5 3।
सही उत्तर है ऑप्शन पहला 4 1 2 3। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना है, क्या है? ए है रामचरितमानस, सामने दिया हुआ है लाला दास। बी है रामचंद्रिका, सामने दिया हुआ है तुलसीदास। फिर है सी अवध विलास, सामने दिया हुआ है ईश्वर दास, और डी दिया हुआ है भरत मिलाप, सामने है केशव दास। कूट दिया हुआ है यहाँ पे एबीसीडी के तौर पे। ऑप्शन है पहला 4 3 2 1, ऑप्शन दूसरा 2 3 4 1, ऑप्शन तीसरा 2 4 1 3, या फिर ऑप्शन चौथा 3 4 1 2। सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा 2 4 1 3। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना का संबंध ज्योतिष से है? ऑप्शन है A Ramlala Nahchu, option B Janaki Mangal, option C Hanuman, option D Ramagya Prashna. सही उत्तर है ऑप्शन डी रामाज्ञा प्रश्न। अगला प्रश्न है, कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? ऑप्शन दिया हुआ है ए मीराबाई की, बी रसखान की, सी सूरदास की, या फिर ऑप्शन डी तुलसीदास की। सही उत्तर है ऑप्शन डी तुलसीदास जी की रचना है। अगला प्रश्न है, तुलसी कृत कृष्ण काव्य कौन सा है? ऑप्शन है A Krishnayan, B Krishna Charit, C Krishna Chandrika, या फिर ऑप्शन डी कृष्ण गीतावली। सही उत्तर है ऑप्शन डी कृष्ण गीतावली। अगला प्रश्न है, बरवै रामायण किसकी रचना है? नीचे ऑप्शन है सूरदास, बी तुलसीदास, सी नंददास, या फिर ऑप्शन डी केशवदास। सही उत्तर है ऑप्शन बी तुलसीदास जी की। अगला प्रश्न है, गोस्वामी तुलसीदास की अंतिम रचना कौन सी है? अंतिम रचना। ऑप्शन है ए विनय पत्रिका, बी दोहावली, सी कवितावली, या फिर ऑप्शन डी हनुमान बाहुक। सही उत्तर है ऑप्शन डी हनुमान बाहुक।
प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की है? कौन सी रचना तुलसीदास जी की है? ऑप्शन है ए रामाध्यान मंजरी, बी राम सतसई, सी कृष्ण गीतावली या फिर ऑप्शन डी श्री रामार्चन पद्धति। सही उत्तर है ऑप्शन सी कृष्ण गीतावली। प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं का कालक्रमानुसार सही अनुक्रम है। कौन सा सही अनुक्रम है? ऑप्शन दिया हुआ है ए रामचंद्रिका, रामचरितमानस, वैदेही वनवास, राम की शक्ति पूजा। ऑप्शन बी राम की शक्ति पूजा, रामचरितमानस, रामचंद्रिका, वैदेही वनवास। सी रामचरितमानस, रामचंद्रिका, वैदेही वनवास, राम की शक्ति पूजा या फिर ऑप्शन डी रामचंद्रिका, रामचरितमानस, राम की शक्ति पूजा, वैदेही वनवास। सही उत्तर है ऑप्शन सी रामचरितमानस, रामचंद्रिका, वैदेही वनवास, राम की शक्ति पूजा। अगला प्रश्न है, मैं नारी अपावन प्रभु जग पावन, रावण रिपु जग सुखदाई, राजीव विलोचन भव भय मोचन पाही, पाही सरनाही आई। रामचरितमानस की उक्त चौपाई में व्यक्ति व्यक्त विचार किस पात्र के हैं? ये व्यक्त विचार किस पात्र के हैं? ऑप्शन है A Ahalya, B Shabari, C Tara या फिर ऑप्शन डी मंदोदरी। सही उत्तर है ऑप्शन ए अहल्या के। प्रश्न है, श्रुति सम्मत हरि भक्ति पथ संजुक विरति विवेक, यह काव्य पंक्ति तुलसीदास की किस रचना से ली गई है? ऑप्शन है ए रामचरितमानस, बी कवितावली, सी विनय पत्रिका या फिर ऑप्शन डी गीतावली। सही उत्तर है ऑप्शन ए रामचरितमानस से ली गई है। प्रश्न है, सर्वव्यापी एक कुम्हार जाकी महिमा आर ना पारा, हिंदू तुरक का एक करता एक ब्रह्मा सबन का भरता के रचनाकार कौन है? प्रस्तुत पंक्तियों के रचनाकार ऑप्शन है A Kabirdas, B Maluk Das, C तुलसीदास या फिर ऑप्शन डी रहीम दास।
सही उत्तर है ऑप्शन बी मलूक दास। अगला प्रश्न है, रचना काल की दृष्टि से रचनाओं का सही अनुक्रम बताइए। ऑप्शन दिया हुआ है A Krishnayan, Kirti Pataka, Ramcharitmanas, Ramchandrika. Option B Kirti Pataka, Ramcharitmanas, Ramchandrika, Krishnayan. C Ramcharitmanas, Ramchandrika, Krishnayan, Kirti Pataka या फिर ऑप्शन डी रामचंद्रिका, रामचरितमानस, कीर्ति पताका, कृष्णायन। सही उत्तर है ऑप्शन बी कीर्ति पताका, रामचरितमानस, रामचंद्रिका, कृष्णायन। अगला प्रश्न है, कर्मठ कठमलिया कहे ज्ञानी ज्ञान विहीन, तुलसी त्रिपथ बिहाय गो राम दुआरे दीन। मैं त्रिपथ का अर्थ है, मैं त्रिपथ का अर्थ है, त्रिपथ शब्द का ऑप्शन है ए निर्गुण सगुण और मुक्ति मार्ग, बी उत्तम मार्ग, मध्यम मार्ग और निम्न मार्ग, सी द्वैत अद्वैत और द्वैताद्वैत या फिर ऑप्शन डी कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग और उपासना मार्ग। सही उत्तर है ऑप्शन डी कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग और उपासना मार्ग। अगला प्रश्न है, अबलौ नसानी अबना नसै हो किसकी उक्ति है? Option A Tulsidas, B Surdas, C Mirabai या फिर ऑप्शन डी कबीरदास। सही उत्तर है ऑप्शन ए तुलसीदास जी की रचना है। प्रश्न है, अबलौ नसानी अबना नसै हो तुलसीदास की किस किताब से ली गई है? ऑप्शन है ए Vinay Patrika, B Ramcharitmanas, C Vairagya Sandipani या फिर ऑप्शन डी दोहावली। सही उत्तर है ऑप्शन ए विनय पत्रिका से। अगला प्रश्न है, खेती ना किसान को भिखारी को ना भीख बली, खेती ना किसान को भिखारी को ना भीख बली, बनिक को ना बनिज ना चाकर को चाकरी, पंक्ति तुलसी की किस कृति से संबंधित है? ऑप्शन है ए रामचरितमानस से, ऑप्शन बी कवितावली से, ऑप्शन सी विनय पत्रिका से या फिर ऑप्शन डी गीतावली से। सही उत्तर है ऑप्शन बी कवितावली से। अगला प्रश्न है, मांगी के खैबो मसीत के सोइबो लैबो को एक ना दैबो को दोक, पंक्ति का संबंध तुलसीदास की किस रचना से है? ऑप्शंस दिए हुए हैं A Ramcharitmanas, option B Vinay Patrika, option C Gitavali या फिर ऑप्शन डी कवितावली। सही उत्तर है ऑप्शन डी कवितावली।
कौन सा युग्म संगत है? ऑप्शन दिया हुआ है, पहला साहित्य लहरी पद्माकर, लोकायतन निराला, एक कंठ विस्पाई नागार्जुन और चौथा वैराग्य संदीपनी तुलसीदास। सही उत्तर है ऑप्शन चौथा वैराग्य संदीपनी तुलसीदास संगत है। अगला प्रश्न है, कली कुटिल जीव विस्तार हित वाल्मीकि तुलसी भयो कथन है किसका? ऑप्शन है ए रामचरण दास का, बी नाभादास का, सी रघुवर दास का या फिर डी हरिराम व्यास का। सही उत्तर है ऑप्शन बी नाभादास का। प्रश्न है, इनमें से निम्न में से कौन सी रचना अवधि में नहीं है? ऑप्शन है A Padmavat, B Madhumalati, C Kavitavali या फिर ऑप्शन डी नूर जवाहर। सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा कवितावली। अगला प्रश्न है, राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने मिथिला की स्त्रियों से गारी गीत गवाया है? ऑप्शन है ए तुलसीदास, बी सॉरी दूसरा ऑप्शन अग्रदास, ऑप्शन तीसरा प्राणचंद चौहान, प्राणचंद चौहान या फिर चौथा केशवदास। सही उत्तर है ऑप्शन चौथा केशवदास। अगला प्रश्न है, तुलसीदास के गुरु कौन थे? ऑप्शन है A Narhariyanand, B Ramanand, C Ramanujacharya या फिर ऑप्शन डी शंकराचार्य। सही उत्तर है ऑप्शन ए नरहरियानंद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ तुलसीदास का नहीं है? ऑप्शन है ए पहला गीतावली, ऑप्शन दूसरा रामचंद्रिका, तीसरा विनय पत्रिका या फिर ऑप्शन चौथा दोहावली। सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा रामचंद्रिका। अगला प्रश्न है, रामाज्ञा प्रश्नावली किसकी रचना है? नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं, A Nabhadas, B Agradas, C Tulsidas या फिर ऑप्शन डी हृदयदास। सही उत्तर है ऑप्शन सी तुलसीदास जी की। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की किस रचना में संतों महंतों के गुण वर्णित हैं? ऑप्शन है ए वैराग्य संदीपनी में, ऑप्शन बी रामाज्ञा प्रश्न में, ऑप्शन सी पार्वती मंगल में या फिर ऑप्शन डी जानकी मंगल में।
सही उत्तर है ऑप्शन ए वैराग्य संदीपनी में। अगला प्रश्न है, गोस्वामी तुलसीदास की रचना कवितावली किस भाषा की रचना है? ऑप्शन ए अवधी, बी ब्रजभाषा, सी बुंदेली या फिर ऑप्शन डी मैथिली। सही उत्तर है ऑप्शन बी ब्रजभाषा में है। प्रश्न है, साखी सबदी दोहरा कही कहनी उपखान, भगति नी स्रपहि अधम कवि निदही वेद पुराण, किस कवि की पंक्तियां हैं? ऑप्शन है A Kabirdas, B Bhikhari Das, C Tulsidas या फिर डी सूरदास। सही उत्तर है ऑप्शन सी तुलसीदास की। अगला प्रश्न है, गोरख भगायो जोग भक्ति भगायो लोग, यह काव्य पंक्ति किसकी है? ऑप्शन है A Gorakhnath, B Kabirdas, C Tulsidas या फिर ऑप्शन डी जायसी। सही उत्तर है ऑप्शन सी तुलसीदास जी की रचना है। अगला प्रश्न है, गिरा अरथ जल बीचे समकहियत भिन्न भिन्न, बंदो सीता राम पद जिनहि परम परम प्रिय खिन्न, उक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? ऑप्शन है ए पहला केशवदास, ऑप्शन दूसरा तुलसीदास, ऑप्शन तीसरा ईश्वरदास या फिर ऑप्शन चौथा नागरीदास। सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा तुलसीदास। प्रश्न है, केशव कही न जाइए का कहिए, देखत तब रचना समुझी मन ही मन रहिए, किस कवि की पंक्तियां हैं? ऑप्शन है पहला केशवदास, ऑप्शन दूसरा तुलसीदास, ऑप्शन तीसरा सूरदास या फिर ऑप्शन चौथा नागरीदास। सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा तुलसीदास। प्रश्न है भक्त, सॉरी प्रश्न नहीं ये नोट्स हैं। भक्तमाल के रचयिता नाभादास ने इनको कलिकाल का वाल्मीकि कहकर पुकारा है। कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा? भक्तमाल के रचयिता नाभादास ने। ग्रियर्सन ने इनको महात्मा बुद्ध के बाद दूसरा बड़ा लोकनायक कहकर पुकारा है। पाश्चात्य विद्वान विंसेंट स्मिथ महोदय ने इनको मुगल काल का सबसे बड़ा आदमी कहकर पुकारा है। मुगल काल का सबसे बड़ा आदमी किसने कहा है? विंसेंट स्मिथ ने।
मधुसूदन सरस्वती ने इनको कहा है आनंद वन का वृक्ष कहकर पुकारा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इनको हिंदी का जातीय कवि कहकर पुकारा है। हिंदी का जातीय कवि कहकर किसने पुकारा? रामचंद्र शुक्ल ने। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इनको क्या कहा है? इनकी प्रशंसा में लिखा है, अपरिमित धैर्य लेकर एक पुत्र पैदा हुआ जिसने भारत में समन्वय की चेष्टा की। इनका काव्य जीवन दो कोटियों को मिलाने वाला काव्य है। तो दोस्तों यह थे प्रश्न और तथ्य जो कि तुलसीदास जी पर आधारित थे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कोई बात, कोई समस्या, कोई सुझाव तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और PlayList में एक बार जाकर कम से कम PlayList की वीडियो ज़रूर देखें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।